नमस्कार स्वागत हैं आपका नेशन मिरर में समराट मिहर भोज की प्रतिमा के अनावरण के बाद भी विवाद थम नहीं रहा है समराट मिहर भोज की प्रतिमा पर गुजर ने लिखने पर समाज के लोगों ने बिगुल फूंग दिया है विरोध में 26 सितंबर को दाद्री के मिहर भोज Đिगरी कॉलेज में गुजर स्वाभिमान बचाओ महापंचायत का आयूजन किया जा रहा है जिसमें समाज के लोग हिस्सा लेंगे आपको बता दें की 22 सितंबर को मिहर भोज डिग्री कॉलेज में गुधुद्वार को समराट मिहर भोज की प्रतिमा का UP के CM योगी अधितनाथ ने अनावरन किया था उनके जाने के बाद ही प्रतिमा पर गुजर समराट मीर भोज ने लिखने को लेकर विवाज शुरू हो गया था इस दौरान दादरी विधायक तेजपाल नागर के खिलाफ भी मौजूद समाज के लोगों ने नाराजगी जाहिर करते हुए नारे बाजी की थी यहाँ तक कि उनके कार्याले का घेराव कर गुजर समाज के लोगों ने प्रदर्शन किया था हलांकि उस से पहले भी विधायक से समाज के लोग पोस्टर और होर्डिंग्स पर गुजर समराट मीर भोज ने लिखने से खफा थे अनावरेंट से पहले भी योगी अधितनात और दादरी विधायक के बैनर और होडिंग्स फाड़े गए थे अखिल भारतिये वीर गुजर महासभा के जिलाध्यक्ष शाम सिंग भाटी ने बताया कि 26 सितंबर को गुजर स्वाभिमान बचाओ महापंचायत का आयोजन किया जा रहा है इसमें गुजर समाज के लोग मौजूद रहेंगे वहीं अखिल भारतिये गुजर महासभा ने भी गुरुवार को मीटिंग कर गुजर शब्द हटाये जाने की निंदा की है अखिल भारतिये गुजर महासभा के प्रदेश अध्यक्ष अनिल कासना और प्रदेश मीडिया प्रभारी अमरजीत चौदरी ने कहा कि समराट महीर प्रतिमा को लेकर गुजर और ठाकुर समाज आमने सामने आ गया है। अन्य अपडेट्स के लिए नेशन मिरर को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।